तो welcome to प्रथम IAS। तो देखिए, बहुत बुरी न्यूज़ है भारत के लिए। mumbai में Measles outbreak हो चुका है और आप यहाँ पे देख रहे हैं कि ये mumbai मिरर की जो एक आर्टिकल है, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है, Mumbai measles outbreak confirm in Govandi. तो गोवंडी एक जगह है जहाँ पे जो है ना ये बिल्कुल अब कंफर्म हो चुकी है। और यहाँ पे ऑल इंडिया रेडियो न्यूज़ की भी आर्टिकल आप देख रहे हैं और even press information bureau that is PIB government of India की जो एक तरीके ब्रॉडकास्टिंग उन्होंने बोला है कि जो centre deploys high level team in Mumbai to seize and assess the outbreak of measles, ठीक है। और यहाँ पे उन्होंने एक पार्टिकुलर टीम को भी यहाँ पे 3 मेंबर्स की भेजी है, ठीक है। और जो इसका हेड करें अनुभव श्रीवास्तवा जी, जो इंटीग्रेटेड डिजीज़ सर्वेलेंस प्रोग्राम जो नेशनल लेवल पे होता है, national centre for disease control, इनको एक तरीके से इन्वेस्टिगेट करती है, तो वो वहाँ की टीमें गई है। But before I would request to all of you, हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to hit the bell icon ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। और टेलीग्राम जो डिस्क्रिप्शन में दी वहाँ पे ज्वाइन हो जाए जल्दी से। इससे पहले हम आप लोगों के लिए एक MCQ लेकर के आए, आप यहाँ पे देख सकते हैं। In September 2019 member country of WHO that is World Health Organization South East Asia region set dash as the target for the elimination of measles and rubella. कौन सा ईयर जो है ना टारगेट किया गया था एलिमिनेशन के लिए? और ये जो है आपको बिल्कुल WHO की बहुत सारे रीजन्स होते हैं, आपको पता होगा, ठीक है। तो इंडिया जैसे सीयर रीजन में आता है, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं, ये आपको जो है ना अमर उजाला का आर्टिकल है कि mumbai में खसरे के कारण हालत ख़राब, 90 से ज़्यादा बच्चे बीमार, ठीक है, आप यहाँ पे देख रहे हैं। फिर आपका ये measles death, health ministry sends team to Mumbai, ये बिल्कुल आपको इंडियन एक्सप्रेस का आर्टिकल है। तो Measles जो है ये एक तरीके से जो है ना एक वायरस से होता है और जो पैरामॉक्सिया वायरस फैमिली है उससे निकलता है, ठीक है। Rubella वायरस है, ठीक है। और ये डायरेक्ट स्प्रेड करता है through the contact and the air, मतलब जस्ट लाइक आप बोल सकते हो कि जो कोविड-19 का था ना कि एयर बॉर्न था, तो उसी तरीके से यहाँ पे भी एक तरीके से, और ये रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को जो है ना एक तरीके से प्रभावित करता है, ठीक है। एक डॉक्टर साहब हैं Dattanu Singhal, consultant paediatrics and infection disease, वो बोलते हैं धीरूभाई अंबानी जो हॉस्पिटल है कि अगर आपको प्रिवेंट करना है Measles वैक्सीनेशन को तो one has to take the first dose of MMR vaccine at 9 month and then at 15 month interval. Measles usually presents with fever, eye discharge हो सकता है, कोल्ड एंड कफ हो सकता है, फिर आपको फीवर भी हो सकता है, पर्सन गेट्स रैशेज, शरीर पे रैशेज हो सकते हैं, ठीक है, कान के नीचे रैशेज हो सकता है आपको, और बॉडी में भी एक तरीके से रैशेज जल्दी से निकल सकते हैं, ठीक है।
तो सिंस ये वायरल डिजीज़ है तो आपको आइसोलेट करके लोगों को रखना चाहिए। और कभी कभी तो इतनी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो जाए जैसे pneumonia, ear infection, malnutrition and tuberculosis. अगर रिस्क की बात करोगे तो इसमें Measles जो है ना ये एक ऐसा कॉम्प्लिकेशन है जहाँ पे बच्चे स्पेशली 15 साल तक के बच्चे, 10 to 15 years के जो बच्चे हैं तो ज़्यादा इन्फेक्शन होते हैं। साथ साथ जो लेडीज जैसे अनवैक्सीनेटेड प्रेग्नेंट वुमेन वो भी ज़्यादा रिस्क पे होते हैं। जो नॉन इम्यून पर्सन है जिसकी इम्यूनिटी बहुत कम है, पहले से वैक्सीन नहीं लिए रहते हैं Measles का, तो उनका भी चांसेस है कि वो Measles हो सकते हैं। अब जान लेते हैं जैसे कि ये एक कंटाजिनस डिजीज है जो वायरस से होता है। ये म्यूकस और सलाइवा मतलब थूक से जो है ना ज़्यादा फैलता है, जो स्प्रेड होता है ड्रॉपलेट्स। आप अगर कुछ बोलते हो तो जब आप बोलोगे तो एयर में वायरस चली जाएगी और फिर वो Measles जो है ना स्नीज और कफ के थ्रू दूसरे लोगों को भी एयर के थ्रू कांटेक्ट कर जाएगी, ठीक है। और ये बहुत ज़्यादा कंटाजिनस है, specially dangerous for children from low income family, जो गरीब फैमिली के बच्चे जिसकी इम्यूनिटी बहुत कम होती है, जिनको अच्छे से न्यूट्रिशन नहीं मिल पाता है। और ये blindness, encephalitis, severe diarrhoea, ear infection, pneumonia, ये सब सारी डिजीज जो है यहाँ पे जनरेट कर सकती है। अगर किसी बच्चे को विटामिन ए की कमी है तो भी Measles होने की संभावना है, इसलिए विटामिन ए जो है ना Measles इरेडिकेशन में बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Rubella वायरस से निकलता है जो पैरामॉक्सियस फैमिली से बिलोंग करता है और ये ड्रॉपलेट से फैलता है। रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट जो स्नीजिंग के बाद निकलता है उससे भी फैल सकता है। सबसे पहले जो Measles वैक्सीन हुई थी डेवलप वो 1963 में, तब तक 2 मिलियन लगभग 20 लाख लोगों की डेथ हो चुकी थी, ठीक है। अभी availability of safe and effective vaccine है जो एक तरीके से Measles से बचाता है बच्चों को। और बिटवीन 2000 एंड 2018 73% जो डेथ है वो ग्लोबली कम कर दी जा चुकी है, क्योंकि जो कैंपेन है बहुत ज़्यादा चलते हैं। मैंने आपको ये बिल्कुल ही बता दिया जो भी symptoms होती है, coughing, eye that are red, muscles aches, runny nose, scratchy throat, ये सारी चीज़ें। अगर आप प्रिवेंशन ऑफ Measles की बात करोगे तो जैसे कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट तो Measles की नहीं है, लेकिन अगर आप प्रिकॉशंस लोगे since it is a viral disease तो आपको यहाँ पे जो है ना कहीं ना कहीं आप बच सकते हो Measles से। जो बच्चे Measles से इम्यूनाइज्ड होना चाहते हैं वो 12 मंथ के बर्थ के बाद उसे एक डोज लगती है, 12 मंथ ऑफ बर्थ उनको कभी भी आप, उसके बाद जो है ना second dose between the age of 4 and 6 year, ठीक है। MMR जिसको मम्प, Measles एंड Rubella बोलते हैं, ये एक वैक्सीन है जो प्रोटेक्ट करता है against 3 disease that is mumps, measles and rubella.
और ये स्पेशली चिल्ड्रन में होता है, ठीक है, critical for adults can gets measles despite the fact that it usually associated with the children, जो खास करके वैक्सीनेटेड नहीं होते। अगर आपको मेजर्स लेने तो जैसे मैंने आपको बताया कि Measles and Rubella इनिशिएटिव जो है एक ग्लोबल इनिशिएटिव है, WHO के हेल्प से चलता है, जिसका काम है कि Measles और Rubella दोनों डिजीज़ को हटाना। Measles Rubella जिसको MR बोलते हैं, measles mumps rubella that is MMR, और इसे measles mumps rubella varicella बोलते हैं, ठीक है, that is MMRV। तो MMR is also known as MMRV, that is measles mumps rubella varicella. और ये एक वैक्सीन है जो अवेलेबल है प्रिवेंट the diseases, ठीक है। अगर आप इंडियन पर्सपेक्टिव से बात करोगे तो Measles और Rubella जो ये मेजर पब्लिक हेल्थ कंसर्न है इंडिया में। हालांकि इंडिया में जो है ना इफेक्टिव वैक्सीन 1960 से ही अवेलेबल है, ठीक है। अभी तक जो है ना लगभग आप बोल सकते 13 लाख चिल्ड्रेन जो इन्फेक्टेड हो चुके हैं Measles से प्रत्येक ईयर, और लगभग 39,000 इन्फेक्टेड चिल्ड्रेन डाइंग, मतलब लगभग इसमें से बोल सकते हैं आप कि आप 5% के आसपास जो है ना यहाँ पे डाई कर जाती है, ठीक है, जो 36% of total dying of global है। मतलब दुनिया की अगर मान लो 100 बच्चे Measles से मरते तो इसमें से 36 इंडिया में इसकी डेथ होती है बच्चों की, ठीक है। अगर आप गवर्नमेंट इनिशिएटिव की बात करो तो इंडिया जो है ना along with 10 other South East ASEAN WHO member countries है जो कमिटेड है अपने आप को इरेडिकेट करेगा measles and controlling CRS by 2023। और ये एक बोल सकते हैं कि इंडिया जो है ना इसकी सिग्निफिकेंट माइलस्टोन होगी अगर वो एलिमिनेट कर देता है Measles को, क्योंकि India already polio, small pox, maternal and neonatal tetanus इन सब चीज़ों को जो है ना ऑलरेडी इरेडिकेट कर चुका है। अगर आप देखें तो इंडिया अकाउंट करती है 1/3 of all measles related death world wide. India ranks 4th out of 194 countries in the terms of measles cases. अगर आप measles rubella that is MR vaccination campaign की बात करो तो जो यूनियन मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ है एंड फैमिली वेलफेयर, इन्होंने 2017 में कैंपेन लॉन्च किया था और वो लार्ज स्केल पे वैक्सीनेशन कैंपेन था, जिसका गोल था कि लगभग 40 करोड़ चिल्ड्रन के पास पहुंचना है कंट्री में और उसे वैक्सीनेट करना है। और इस कैंपेन का जो मेन एम था, गोल था, वो था कि protect kids from the highly contagious viral disease that is measles and rubella that is MR। और ये लगभग जो है ना MR ये अवेलेबल था free for all state, ठीक है। हालांकि अगर बात करोगे तो कोई स्पेशल ट्रीटमेंट तो नहीं है इन दोनों डिजीज़ की, लेकिन वैक्सीन इसको प्रिवेंट कर सकता है।
अगर आप रिसेंट डेवलपमेंट की बात करो तो Maldives और Sri Lanka जो है ना, ये फर्स्ट टू कंट्रीज है किस रीजन में, तो वह WHO के साउथ ईस्ट एशियन रीजन में, that is SEAR। उसका काम क्या है, to eliminate measles and rubella before 2023 deadline in July 2022। तो इंडिया भी इस टारगेट के अंदर है और यहाँ पे आपको आपके MCQ का आंसर मिल गया कि ये टारगेट कब है, 2023 तक। September 2019 में WHO SEAR member ने सेट किया था 2023 as the deadline for eradicating MR। और ये आया कब, जब SEAR verification commission for measles and rubella eliminate held in 5th। देखिए एक्चुअली ये जो आप देख रहे हो ना, SEAR verification commission for measles and rubella, कोई भी बीमारी ये वेरीफाइड हो जाती है इस कमीशन के द्वारा कि जब उसमें लगातार 3 सालों तक कोई केस नहीं आता एक पार्टिकुलर बीमारी का। अगर देखोगे तो Bhutan, the Democratic Public Republic of Korea, Timor Leste, ये सब जो है ना countries in the region that have eradicated measles. Rubella is eradicated in Bangladesh, Bhutan और Maldives. इवन हमारे जो पड़ोसी है बांग्लादेश इतनी पॉपुलेशन डेंस है, ठीक है, Nepal, Sri Lanka, Timor-Leste, केवल पाकिस्तान को छोड़ दीजिए, ठीक है, तो सबने Measles Rubella से इरेडिकेट कर लिया है, ठीक है। Government initiative measles rubella vaccination ये ऑलरेडी 2017 से चल रहा है। टारगेट जैसे मैंने आपको बता दिया, और main 9 month and less than 15 years के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट दिया जा रहा है। और इसके साथ कुछ इंटरनेशनल जो इनिशिएटिव जैसे universal immunization programme, mission Indradhanush and intensified mission of Indradhanush, ये सब जो आपको, ये आपका MCQ का एक्सप्लेनेशन है। Maldives and Sri Lanka have become the first two countries in South East Asia region जिसने Measles और Rubella को डेडलाइन 2023 से पहले ही इरेडिकेट कर चुका है, ठीक है। और CR ने टारगेट रखा था 2023 एज the target, क्योंकि वो पहले की जो टारगेट थी वो फेल कर चुकी। तो उम्मीद करते हैं सेशन अच्छा लगा होगा, और अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए and don't forget to join the Telegram channel की लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you so much for watching this video.